कनाडा के कृषि मंत्रालय ने 2023 से 24 के वर्तमान मार्केटिंग सीजन, अगस्त से जुलाई, के दौरान देश से kabuli chana का कुल निर्यात घटकर एक दशमलव दो शून्य लाख टन पर सिमट जाने का अनुमान लगाया है। अमेरिका, यूरोपीय संघ एवं तुर्की कनाडाई kabuli chana के तीन प्रमुख बाजार बने हुए हैं। बेहतर उत्पादन एवं कमजोर निर्यात के बावजूद कनाडा में चालू मार्केटिंग सीजन के अंत में kabuli chana का बकाया अधिशेष स्टॉक घटने की संभावना है। मौजूदा सीजन में इसका औसत बाजार भाव बढ़कर एक हजार उनहत्तर डॉलर प्रति टन के नए रिकॉर्ड स्तर पर पहुंच जाने का अनुमान है, क्योंकि एक तो इसका स्टॉक कम है और दूसरे, इसकी वैश्विक मांग मजबूत रहने की उम्मीद है। उधर अमेरिका में बिजाई क्षेत्र में हुई वृद्धि और ऊंची उपज दर को देखते हुए अमरीकी कृषि विभाग उसडा ने kabuli chana का घरेलू उत्पादन 2022 से 23 के मुकाबले 2023 से 24 के सीजन में 28 प्रतिशत बढ़कर 2.14 लाख टन पर पहुंच जाने का अनुमान लगाया है। कनाडा के कृषि मंत्रालय की रिपोर्ट के अनुसार 2024 से 25 सीजन के दौरान kabuli chana के बिजाई क्षेत्र में बढ़ोतरी हो सकती है, क्योंकि ऊंचे बाजार भाव के कारण किसानों को आकर्षक आमदनी प्राप्त हो रही है, जिससे उसका उत्साह बढ़ गया है। अप्रैल से मई में इसकी बिजाई शुरू होने की संभावना है। वैसे भी कनाडा में सीमित क्षेत्रफल में kabuli chana की खेती होती है। सामान्य औसत उपज दर के आधार पर कनाडा में 2024 से 25 सीजन के दौरान kabuli chana का उत्पादन तेजी से बढ़कर 2.10 लाख टन पर पहुंचने का अनुमान लगाया जा रहा है और इसकी कुल आपूर्ति एवं उपलब्धता में 28 प्रतिशत की भारी बढ़ोतरी होने की संभावना व्यक्त की जा रही है। इसके फलस्वरूप कनाडा से kabuli chana के निर्यात में भी इजाफा होगा, लेकिन इसके औसत मूल्य में कुछ नरमी रहेगी। कनाडा में पिछले साल मौसम की हालत काफी हद तक फसलों के लिए प्रतिकूल रही थी। इससे उत्पादन में गिरावट आई, मगर kabuli chana का उत्पादन अपेक्षाकृत बेहतर रहा। मसूर एवं मटर की पैदावार काफी घट गई। kabuli chana के वैश्विक निर्यात बाजार में कनाडा को अमेरिका, मैक्सिको, भारत, रूस एवं अर्जेंटीना जैसे देशों की कठिन प्रतिस्पर्धा का सामना करना पड़ता है, जबकि ऑस्ट्रेलिया से देसी चना का निर्यात होता है। Bureau report, Market Times TV.